नमस्कार, मैं हूं रेखा, आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैं बात करूंगी पुष्य नक्षत्र के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते और मानते भी होंगे, हमारे वैदिक ज्योतिष शास्त्र में 27 नक्षत्र होते हैं। इन्हीं में से आठवें स्थान पर पुष्य नक्षत्र आता है, जो बेहद ही शुभ एवं कल्याणकारी नक्षत्र बताया गया है। इसीलिए इसे नक्षत्रों का सम्राट भी कहा गया है। जिस तरह से शेर समस्त जानवरों का राजा होता है, ठीक उसी प्रकार से पुष्य नक्षत्र योग सभी योगों में प्रधान माना गया है। जब यह नक्षत्र रविवार के दिन पड़े तो रवि पुष्य नक्षत्र योग, और जब यह नक्षत्र गुरुवार के दिन पर पड़े तो गुरु पुष्य नक्षत्र योग अपने आप में बन जाता है। इस योग में ग्रहों की सभी बुरी दशाएं अनुकूल हो जाती हैं, जिसका परिणाम सदैव आपके लिए शुभ एवं कल्याणकारी होता है। रवि पुष्य योग को रवि पुष्य नक्षत्र योग भी कहा गया है। रवि पुष्य योग समस्त शुभ एवं मांगलिक कार्यों के लिए उत्तम बताया गया है। यदि किसी कार्य के लिए अच्छा मुहूर्त आप प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, कुंडली दिखाने के बाद भी आपको शुभ मुहूर्त नहीं मिल रहा है, तो रवि पुष्य और गुरु पुष्य नक्षत्र योग में आप किसी भी मांगलिक कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन विवाह संबंधी ऐसे कार्य आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए। ब्रह्मा जी के श्राप के कारण विवाह संबंधी कार्य आपको इस योग में छोड़ देने चाहिए। इसके अलावा आप इस नक्षत्र में किसी व्यवसाय की शुरुआत कर सकते हैं। अगर आप सोने चांदी की खरीदारी आप इस नक्षत्र में करते हैं तो 1000 गुना आपको भविष्य में मुनाफा देखने को मिलता है। अगर आप इस नक्षत्र में कोई प्रॉपर्टी डीलरी का काम करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। आप किसी दुकान को खरीद सकते हैं, आप किसी मकान को खरीद सकते हैं। निश्चित तौर से आपको भविष्य में उसके दुगने परिणाम हैं वो देखने को मिलते हैं। आपको 2 गुना मुनाफा आपको मिलता ही मिलता है। अगर आप इस नक्षत्र में किसी जड़ी बूटी को धारण करते हैं किसी विशेष मनोकामना की पूर्ति के लिए, तो 100% आपको उसमें सफलता प्राप्त होती ही होती है। अगर आप इस नक्षत्र में किसी तंत्र की सिद्धि करना चाहते हैं, किसी मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं, किसी जड़ी बूटी को लाकर उसे अभिमंत्रित करके अपने शरीर पर किसी विशेष स्थान पर उसे धारण करते हैं, तो निश्चित तौर से आपको उसमें सफलता मिलती ही मिलती है। अब मैं बात करूंगी कि पुष्य नक्षत्र में आप किन कार्यों की सिद्धता कर सकते हैं। अगर आप मेरी वीडियो पर, मेरे चैनल पर आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरा आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा देखिए, पूरा सुनिए। अगर आपको जानकारी थोड़ी सी भी सही लगे तो इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब का निशान है उस पर आप क्लिक करें। क्लिक के बाद 3 ऑप्शन आएंगे, ऑल पर आप सेट कर लें। अब आप मेरी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन देख पाएंगे। सबसे पहले सबसे पहले मैं बात करूंगी संतान संबंधी जिनको दिक्कतें आ रही हैं, परेशानी आ रही हैं, जिनको संतान का योग नहीं बन रहा है, मैं उन्हीं के लिए यह बताना चाहूँगी कि अगर आप इस पुष्य नक्षत्र में सफ़ेद आंकड़े के पौधे की जड़ को पुष्य नक्षत्र में लेकर आते हैं, उसे सूर्यदेव के, भगवान शिव के मंत्रों के साथ उसे अभिमंत्रित करते हैं, और शुभ मुहूर्त में आप उसे धारण करते हैं तो देखिए आपको 101% उसमें सफलता मिलती है। आपको शीघ्र ही संतान प्राप्ति का योग बनता है। भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपको इस मुहूर्त में उस जड़ी बूटी को धारण करने के बाद 9 महीने के अंदर ही आपको संतान पैदा होती है, ऐसा शास्त्रों का मानना है। ऐसा आप एक बार निश्चित तौर पर करके देखिए। और ये तो आपने सुना ही होगा कि शुभ घड़ी में किया गया कोई भी कार्य हमेशा शुभ फल ही प्रदान करता है। जब भी आप इस सफ़ेद आंकड़े के पौधे की जड़ को धारण करें तो एक दिन पहले या कुछ घंटों पहले आप इसे पहले ही निमंत्रण देकर आएँ। निमंत्रण में आप चाहें तो धूप दीप दिखाकर एक जल का लोटा इसकी जड़ में आप अर्पित कर सकते हैं। आप चाहें तो थोड़े से चावल के दाने या कुमकुम भी अपने साथ ले जाकर इसका पूजन करके आप इनसे निमंत्रण दे सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं, प्रार्थना कर सकते हैं कि हे भोलेनाथ के प्रिय वृक्ष, प्रिय पौधे, मैं आपको कल इस मुहूर्त में अपने पुत्र प्राप्ति के लिए, संतान प्राप्ति के लिए लेने आऊँगा, आप मेरी मनोकामना को पूर्ण करें। ऐसा बोलकर आप अपने घर पर आ जाएं और जो शुभ मुहूर्त है उसी शुभ मुहूर्त में आप इस जड़ी बूटी को निकाल कर लेकर आएँ। उसे अच्छे से साफ जल से धो लें, फिर गंगा जल से या कच्चे दूध से या पंचामृत से स्नान कराकर उसे अपने घर के मंदिर में रखकर भगवान शिव के मंत्रों के साथ, सूर्य देव के मंत्रों के साथ उसे अभिमंत्रित कर लें। धूप, दीप, अक्षत, रोली, मोली से इसका पूजन कर लें और पूजन के बाद लाल रंग के धागे में लपेटकर इसे आप अपनी कमर पर बांध लें, अगर आप संतान का सुख चाहते हैं तब। अगर विवाह संबंधी ऐसी कोई भी आर्थिक समस्या आपके घर परिवार में किसी बच्चे को लगी हुई है कि उसके विवाह के योग नहीं बन रहे हैं, तब भी आप इस जड़ को धारण कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से अभिमंत्रित करके लाल रंग के धागे में आपको दाहिनी बाजू में या अपने गले में उसे धारण करना है। संतान प्राप्ति के लिए इस जड़ को अपनी कमर पे बांधना है, लेकिन विवाह संबंधी अगर कोई भी ऐसी परेशानी है तो आपको गले में या बाजू में इसे धारण करना है। अगर आप किसी नौकरी के लिए, किसी परीक्षा के लिए बार-बार कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं और उसमें आपको सफलता प्राप्त नहीं हो रही है, तो ऐसे में आप इस शुभ मुहूर्त में इस जड़ को लाकर अभिमंत्रित करके अपने रुमाल में बांधकर अपने पास भी रख सकते हैं। जब भी आप किसी परीक्षा को देने के लिए जाएं तो इस जड़ी बूटी को आप साथ लेकर जाएं, निश्चित तौर से आपको परीक्षा में सफलता प्राप्त होगी। अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, पहले आपका बच्चा खूब पढ़ता था लेकिन अब नहीं पढ़ता है, तो हो सकता है कि किसी की नज़र उसको लगी हो, तो ऐसे में काले रंग के धागे में लपेटकर इस जड़ को आप उस बच्चे के गले में धारण करवा दें। निश्चित तौर से बच्चे की नज़र उतर जाएगी और कभी भी आपके बच्चे को नज़र नहीं लगेगी। अगर आपको लगता है कि आपके घर पे किसी ने कराया धराया है, नज़र, बद्दुआ या कोई ऐसी अला बला आपके घर में लगी हुई है, तो इस जड़ी बूटी को सफ़ेद आंकड़े के या मदार की जड़ भी जिसे बोलते हैं, सफ़ेद आंकड़े की या मदार की जड़ को बिल्कुल इस शुभ मुहूर्त में लाकर काले रंग के धागे में लपेटकर या काले रंग के कपड़े में लपेटकर आपको इस जड़ को अपने मेन दरवाजे पर टांक देना है। किसी आते जाते की नज़र इस पर नहीं पड़नी चाहिए। ऐसा आप एक बार करके देखिए, नज़र बद्दुआ सभी एकदम से उतर जाएंगी। इस शुभ योग में अगर आप ऐसा कोई भी कार्य करते हैं, किसी मंत्र की साधना करते हैं, किसी मंत्र को सिद्ध करना चाहते हैं, तो निश्चित तौर से आपको सफलता मिलती ही मिलती है। ऐसा मेरा भी मानना है और शास्त्रों का भी मानना है। एक बार आप अवश्य ही करके देखिए। लाखों रुपए के माणिक रत्न, नीलम पन्ना जो विशेष कार्य करते हैं उनसे भी दुगना कार्य करती हैं ये जड़ें। अगर आप इन्हें पुष्य नक्षत्र में लाते हैं और अच्छे से अभिमंत्रित करके पूरे विश्वास के साथ अगर इन्हें धारण करते हैं तो 101% आपका कार्य सिद्ध होता ही होता है। जब भी आप किसी विशेष कार्य की शुरुआत करें तो आज के दिन लाल गौ माता को गुड़ से बनी हुई मीठी रोटी आप अवश्य ही खिलाएं, अपनी किसी विशेष मनोकामना को बोलकर। गौ माता से आप इस कार्य की शुरुआत करते हैं तो गौ माता आपकी आर्थिक समस्याएं समाप्त करती हैं, धन धान्य में आपके घर में वृद्धि करती हैं और आपकी विशेष मनोकामना की पूर्ति अवश्य करती ही करती हैं। इस तरह से पूरे विश्वास के साथ इस जड़ को धारण करके अवश्य देखें, लाभ आपको निश्चित तौर पे मिलेगा ही मिलेगा। पुष्य नक्षत्र में कुछ ऐसे कार्य हैं जो भूलवश भी नहीं करने चाहिए। आज के दिन आपको किसी से उधार नहीं लेना चाहिए, किसी वस्तु को आपको नहीं बेचना चाहिए, क्योंकि अगर आप आज के दिन किसी से उधार लेते हैं तो भविष्य में हजार गुना ज़्यादा आपको उधार लेना पड़ सकता है। अगर आप किसी वस्तु को आप आज के दिन बेचते हैं तो हो सकता है कि भविष्य में हजारों लाखों गुना आपको कोई वस्तु बेचनी पड़ जाए। तो इस तरह से एक विवाह का कार्य और लेने देने संबंधी ऐसा कोई भी कार्य आपको नहीं करना चाहिए। आज के दिन माता लक्ष्मी जी की विशेष आराधना करके माता लक्ष्मी जी की अपार कृपा दृष्टि आप प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरह से इस जड़ी बूटी को धारण करके आप अनेकों समस्याओं से निजात पा सकते हैं। आशा करती हूँ कि यह जानकारी आप सभी के लिए उपयोगी होगी। मिलती हूँ इसी तरह की एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए हर हर महादेव, जय भोले।